जोती सचार जी मना जा रहा है सुर्व भगवान अपना जो नच्छत्र है वह परिवर्तन कर चुके हैं तो किस नच्छत्र में परवेश किये हैं और इसे किन रासियों के उपर सकरात्मक पर वहाँ पड़ रहा है भगवान सुर्ज जिस तरह रासी परिवर्तन करते हैं उसी प्रकार से नक्षत्र परिवर्तन करते हैं तो इस बार सुजगवान स्रवणा नक्षत्र में प्रवेश कर गए हैं सर्वना नक्षत्र में प्रवेश करने से उनका सीधा प्रभाव रासी पर पड़ता है इसमें मैस, कन्या और तूला यह तीन रासी पर सीधा प्रभाव पड़ता है जिससे तीन रासी वाले के उपर सुर्ज की क्रपा बरसेगी सुर्जी की क्रपा ऐसी होगी जदि वह जमीन खरीदना चाहता है तो जमीन खरीद लेगा वहन खरीदना चाहता है तो उसका बहुत अच्छा योग है और जदि वह भ्यावसाय में धन निवेश करना चाहे या नया भ्यावसाय चालू करना चाहे तो अभी का समय जब तक बहुत अच्छा प्रभाव रहेगा विद्यार्थियों को पढ़ने का भी मोका मिलेगा व्यवसाईयों के लिए बहुत अच्छा समय है धन्निवेश करें सुझी की कृपा होगी और सारी कष्ट जो है वह सारे दूर हो जाएं यह सु झयान की क्रपा जो है जो ती रासी पर पढ़ने जा रहे है वह तीन रासी जो है मेंस तूला और कर्ण्या यह वाले के ऊपर सुर्जह की क्रपा विशेंस रूप से पढ़ने जा रहे है झाल झाल